क्या भाजपा संगठन मंत्री पवन राणा का ट्वीट पंजाब की राजनीति का समीकरण बदलेगा? क्योंकि उनके निशाने पर आज न सिर्फ कांग्रेस बल्कि आम आदमी पार्टी और बादल भी नजर आए। पंजाब में 20 फरवरी को होने जा रहे विधानसभा चुनावों के लिए 18 फरवरी की शाम को चुनाव प्रचार थम जाएगा। ऐसे में चुनाव मैदान में उतरे प्रत्याशियों के लिए अब सिर्फ एक दिन बचा है। प्रत्याशी हर घंटे का इस्तेमाल करने में जुट गए हैं ताकि कहीं कोई कमी ना रह जाए। प्रत्याशियों और उनकी पार्टी के स्टार प्रचारकों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। आलम यह है कि देर रात तक प्रत्याशी लोगों के घरों पर दस्तक दे रहे हैं। इसमें चंद लोगों को एक घर में बुलाकर बातचीत करने का दौर भी जारी है। प्रत्याशियों के साथ साथ अन्य नेता भी अपनी अपनी पार्टी को जिताने के लिए हर संभव प्रयास करते नजर आ रहे हैं। जहां एक और आरोप प्रत्यारोप का दौर प्रदेश में चरम पर है, वहीं ट्विटर पर भी सभी सक्रिय हैं। इस बीच भाजपा संगठन मंत्री पवन राणा की पंजाब चुनाव से ठीक पहले हिंदुत्व को लेकर पोस्ट चर्चा में है। हिमाचल प्रदेश भाजपा के संगठन मंत्री जो आजकल पंजाब के चुनाव प्रभारी भी हैं, आज उनका पंजाब में चुनाव से ठीक पहले एक ट्वीट आया है। पवन राणा ने इसको टैग केजरीवाल और खालिस्तान को किया है। उन्होंने कहीं ना कहीं निशुल्क बिजली और पानी की बात की है और कहा है कि हिंदू फ्री बिजली पानी के चक्कर में है। वहीं दूसरी ओर गजबा ए हिंद और खालिस्तान की बात कही जा रही है। उन्होंने देश के राजनीतिक हाल की चर्चा भी की है और हिंदुओं को जगाने का प्रयास पंजाब में होने वाले मतदान से ठीक पहले किया है। मतलब एक बड़ा हिंदू कार्ड खेलने का प्रयास भाजपा पंजाब में भी करती नजर आ रही है। पंजाब में सबसे ज्यादा सिख समुदाय के लोग रहते हैं, जो पंजाब की कुल जनसंख्या का सत्तावन दशमलव छह नौ प्रतिशत है और इसके बाद हिंदू समुदाय का नाम आता है, जो पंजाब की कुल जनसंख्या का अड़तीस दशमलव चार नौ प्रतिशत है। भारत की आजादी के समय वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में पंजाब की कुल जनसंख्या इक्यावन लाख इकसठ हजार थी, जो वर्ष 2011 में दो करोड़ सतहत्तर लाख हो चुकी है और अब यहाँ की जनसंख्या तीन करोड़ को पार कर चुकी है। पंजाब में हिंदू और सिख समुदाय के अतिरिक्त मुस्लिम, जैन, बौद्ध और अन्य धर्म के लोग भी रहते हैं, जो कि पंजाब की चार प्रतिशत जनसंख्या में सिमटे हुए हैं। हिंदुत्व को लेकर पवन राणा की ये पोस्ट क्या राजनीतिक रंग लेती है, ये देखना होगा। हिमाचल प्रदेश भाजपा संगठन मंत्री पवन राणा को पंजाब का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। पंजाब में 20 फरवरी को विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, इसी के चलते उन्हें ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी। उन्हें ये जिम्मेदारी उनके पूर्व में किए गए कार्यों और पार्टी में मौजूदा सक्रियता के चलते सौंपी गई है। पंजाब में भाजपा की जीत सुनिश्चित करने के लिए पवन राणा भी एड़ी चोटी का जोर लगाते नजर आ रहे हैं।